हाई फ्रेंड्स अलेक्ट्रक नॉलजटेक यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम जानेंगे कूलर कनेक्शन तीन रोटरी स्विच के साथ किस तरह किया जाता है सीखेंगे जैसे की अभी न्यू मॉडल प्लास्टिक कुलर मार्केट पर आ रहा है उसमें तीन रोटरी स्विच देखने को मिलता है उसका वाइरिंग कनेक्शन आसान तरीका में सीखेंगे तो सबसे पहले हम कॉंपोनेंट्स के बात करते हैं एक मल्टी स्पीड फैन मोटर होगी और एक स्विम मोटर होगी और एक वाटर पंप होगी उसमें जो तीन रोटरी स्विच देगे होती है एक फैन मोटर के लिए और एक स्विम मोटर के लिए और एक वाटर पंप मोटर क लिए होती है. Fan motor के rotary switch में चार टर्मिनल होता है और swim motor के लिए दो टर्मिनाल दिये गए होती और pump के लिए दो टर्मिनल नहीं तो चार टर्मिनल दी गई होती. Normally multi-speed fan motor में Blue y'all common wire होता है Red wear low speed के लिए होती है White wear medium speed के लिए होती है बट हमने ग्रीन वायर का यूज्ज की है और ब्लैक वाया हाइ स्पीड के लिए होती है दिये गए तीनों रोटारी स्विच में एक टर्मिनल पर अल लिखा होता है जहां पर फेज वायर का कनेक्शन होगी और तीनों टर्मिनल में एक दोगë तीन लेखा होती है 1 number high speed के लिए होती है और 2 number medium speed के लिए होती है और 3 number low speed के लिए होती है सबसे पहले हम 3 रोटरी स्विच में L टर्मिनल पर face का connection करेंगे अब हम neutral का connection करेंगे neutral का connection हम water pump के एक wire पर होगी और swim motor में एक बार में होगी और fan motor में blue wire common होती है उसमें हम neutral wire का connection करेंगे तीनों रोटरी स्विच में कहीं पर भी न्यूटरल का कनेक्शन नहीं होगी नेक्स्ट हम वाटर पंप में फेज का कनेक्शन करेंगे pump motor की rotary switch दूसरे टर्मिनल पर phage wire एक water pump के दूसरे wire से connection करेगे Next हम swim motor में phage connection करेंगे swim motor के rotary switch के दूसरे terminal से एक wire लेकर swim motor के दूसरे wire से connection करेगे Next हम अभी fan motor में phage wire का connection करेंगे fan motor की rotary switch के एक number terminal पर black color की wire लेकर fan motor की black color wire से connection करेंगे जो की high speed के लिए होता है फिर दो number की terminal से phage connection करके fan motor की white color की wire से connection करेगे बट हम वहाँ पे green color का wire यूस किया है जो medium speed के लिए होता है Next हम तीन number terminal से एक red color की page wire लेकर fan motor की red color wire से connection करेंगे जो low speed के लिए होता है तो तीनों component में complete connection हो गया है तो friends इसी तरह आप भी cooler की connection तीन rotary switch के साथ cooler connection कर पाएंगे तो वीडियो अच्छा लगा तो like करें और subscribe करें हमारे YouTube चैनल को